जय हिंद दोस्तों, कैसे आप सब? Welcome back to daily current affairs class. दोस्तों मैं हूं विकास गौरव और आज 31 मई से रिलेटेड current affairs के सारे क्वेश्चंस और उससे रिलेटेड सारे स्टैटिक gk के क्वेश्चंस हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो आप वीडियो को लास्ट तक से देखिएगा और लास्ट में जो क्वेश्चन ऑफ द डे पूछा जाता है, अगर उस प्रश्न का आप सही जवाब कमेंट बॉक्स में बता देते हैं तो अगले दिन के सेशन के लास्ट में आपका नाम भी अनाउंस किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की सेशन। चलते हैं आज के पहले प्रश्न पर। आज का पहला प्रश्न है, विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये वर्ल्ड नो टबैको डे ये मनाया जाता है हर साल 31 मई को। तंबाकू स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, ये लाइन आपको कहीं ना कहीं लिखी हुई मिल ही जाती है, लेकिन इस लाइन का पालन बहुत कम लोग कर, कर पाते हैं। तो यह हर साल 31 मई को तंबाकू या इसके उत्पादों के उपभोग पर रोक लगाने या फिर इसके इस्तेमाल को कम करने के लिए लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए मनाई जाती है हर साल 31 मई को विश्व तंबाकू निषेध दिवस। अब ये 31 मई को मनाई जाती है, यानी कि आज है मई का अंतिम दिन। तो हर महीने के अंतिम दिन हम उस महीने के जितने भी महत्वपूर्ण दिवस मनाए जाते हैं उन सब का रिवीजन कर ले कर लेते हैं। तो एक मई महीने में तो हर दिन कोई ना कोई महत्वपूर्ण दिवस मनाया गया है, लेकिन हम उसी दिन को केवल रिवीजन करते हैं जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहला दिन एक मई को मनाया गया था अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस, और एक मई को ही मनाया गया था महाराष्ट्र और गुजरात राज्य की स्थापना दिवस। महाराष्ट्र और गुजरात ये दोनों बम्बई राज्य का हिस्सा थे। फिर एक मई 1960 को बम्बई राज्य को तोड़ करके दो भागों में बांट दिया गया था, एक महाराष्ट्र और एक गुजरात। तो इन दोनों की स्थापना दिवस भी मनाई जाती है, राज्य स्थापना दिवस एक मई को। तीन मई को मनाया गया था विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस। फिर मिडवाइफ्स के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया था पाँच मई को। सात मई को मनाया गया था विश्व एथलेटिक दिवस। और फिर अगला महत्वपूर्ण दिवस मनाया गया था विश्व रेड क्रॉस डे। ये रेड क्रॉस डे ये मनाया जाता है रेड क्रॉस कमेटी के संस्थापक हेनरी ड्यूनेट के जन्मदिन पर। तो ये भी महत्वपूर्ण दिवस है इसका, मई का सबसे वर्ल्ड रेड क्रॉस डे। और साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस ये भी महत्वपूर्ण है, ये मनाया जाता है बारह मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस। और ये मनाया जाता है आधुनिक नर्सिंग की जनक कही जाने वाली फ्लोरेंस नाइटिंगेल के जन्मदिन पर बारह मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस। और इस बार जो 2020 में मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस, इसकी थीम थी nursing the world to health, nursing the world to health इसकी थीम थी 2020 के अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस की। पंद्रह मई को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस, सोलह मई को मनाया गया डेंगू दिवस, इक्कीस मई को मनाया गया फिर आतंकवाद विरोधी दिवस। और आतंकवाद दिवस विरोधी दिवस ये 21 मई को क्यों मनाया जाता है? तो आतंकवाद विरोधी दिवस 21 मई को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या कर दी गई थी 21 मई को ही। 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे को उनकी हत्या कर दी गई थी तमिलनाडु के एक आतंकवादी संगठन के द्वारा।
फिर 21 मई को और एक महत्वपूर्ण दिवस मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस, और ये मनाया जाता है भारत की सिफारिश पर। भारत ने सिफारिश किया था यूनाइटेड नेशन में अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस मनाने की। 24 मई को मनाया जाता है राष्ट्रमंडल दिवस। 28 मई को मनाया जाता है वर्ल्ड हंगर डे यानी कि भूख दिवस। फिर 31 मई को मनाया जा रहा है तंबाकू निषेध दिवस। तो चलते अब अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न, ब्रिक्स के टैक्स प्राधिकारियों के प्रमुखों की बैठक की मेजबानी किसने की? तो अभी ब्रिक्स के टैक्स प्राधिकारियों की वर्चुअल मीटिंग हुई है और इस मीटिंग की अध्यक्षता की गई है रस, रूस की संघीय कर सेवा द्वारा, यानी कि इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन बी रसिया। और इसमें भारत भी पार्टिसिपेट किया है क्योंकि भारत भी ब्रिक्स का पार्ट है। जब ब्रिक्स बना था तभी से भारत इसका पार्ट है। तो भारत का प्रतिनिधित्व इसमें किया है हमारे वित्त सचिव ने। कौन है हमारे वित्त सचिव? तो भारत का भी वर्तमान में वित्त सचिव है अजय भूषण पांडे, और अजय भूषण पांडे ने भारत का प्रतिनिधित्व किया है ब्रिक्स के टैक्स प्राधिकारियों की प्रमुखों की बैठक में। अब ये ब्रिक्स की बैठक हुई है तो ब्रिक्स इसकी स्थापना हुई थी 2009 में, और जब इसकी स्थापना हुई थी तो इसके टोटल सदस्य देश थे चार, ब्राज़ील, रसिया, इंडिया और चाइना। इन चारों ने मिलकर के इसकी इसकी स्थापना की थी। फिर 2010 में इसमें साउथ अफ्रीका जुड़ गया। ये प्रश्न पूछा जाता है अक्सर एग्जाम में कि साउथ अफ्रीका ब्रिक्स का पार्ट कब बना? तो साउथ अफ्रीका ये ब्रिक्स का पार्ट बना था 24 दिसंबर 2010 को। तो 2020 में जितने भी ब्रिक्स के सम्मेलन होंगे उन सबकी अध्यक्षता करेगा रसिया, क्योंकि ये सीक्वेंस वाइज चलता है, एक एक साल हर देश को इसकी अध्यक्षता करने को मिलती है। 2019 में इसकी अध्यक्षता किया था ब्राज़ील, 2020 में कर रहा है रसिया, और 2021 में करेगा अपना देश भारत। 2021 में जितने भी ब्रिक्स के सम्मेलन होंगे सबकी अध्यक्षता हमारा देश भारत करेगा। फिर 2022 का चाइना करेगा, 2023 का साउथ अफ्रीका, फिर 2024 में आ जाएगा ब्राज़ील में, 25 फिर इंडिया को 26 में मिलेगा। ये सीक्वेंस वाइज चलता रहता है, एक एक देश को एक एक साल इसकी अध्यक्षता करने का मौका मिलता है। भारत में अब तक से टोटल दो बार ब्रिक्स का सम्मेलन हो, हो चुका है, एक बार 2012 में और फिर 2016 में, और अब होने वाला है 2021 में। ब्रिक्स का हेडक्वार्टर है शंघाई में, चीन के शंघाई शहर में, और इसके वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं के वी कामत। चलते अब अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न, विप्रो के सीईओ के रूप में नियुक्त होने वाले पहले गैर भारतीय कौन बन गए? तो विप्रो ये है भारत की तीसरी सबसे बड़ी आईटी कंपनी अभी वर्तमान में मानी जाती है विप्रो, और इसके सीईओ बनने वाले पहले गैर भारतीय बन गए हैं थियरी डेलपोर्ट। थियरी डेलपोर्ट अब ये बन जाएंगे विप्रो के सीईओ।
और ये पहले गैर भारतीय हैं। विप्रो की स्थापना हुई थी 1945 में और इसके संस्थापक थे अजीम प्रेम जी। ये अजीम प्रेम जी कौन है? तो ये अजीम प्रेम जी ये भारत के सबसे धनी मुस्लिम व्यक्ति माने जाते हैं और इसके साथ साथ ये भारत के दूसरे नंबर के सबसे धनी व्यक्ति है। मुकेश अंबानी के बाद ये दूसरे नंबर पर हैं अजीम प्रेम जी। ये 2016-17 में ये चौथे नंबर पर थे, लेकिन 2020 आते आते ये दूसरे नंबर पर पहुंच गए हैं भारत के सबसे अमीर व्यक्ति में। विप्रो का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में और विप्रो के वर्तमान में चेयरमैन है रिषद प्रेम जी और इसके अब सीईओ बन जाएंगे थियरी डेलपोर्ट। चलते अब अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक कौन है? तो भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक हैं संदीप प्रधान और ये फिर से री अपॉइंटेड हो गए हैं संदीप प्रधान, इसलिए मैंने इस प्रश्न को इसमें डाला है। फिर से ये बन गए हैं अगले तीन साल के लिए भारतीय खेल प्राधिकरण के डायरेक्टर जनरल। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा option number A Sandeep Pradhan. Kiren Rijiju यह है हमारे खेल मंत्री। नरिंदर बत्रा यह हैं भारतीय ओलंपिक महासंघ के अध्यक्ष और प्रफुल्ल पटेल ये कौन है? तो ये हैं अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के प्रेसिडेंट हैं प्रफुल्ल पटेल। अब भारतीय खेल प्राधिकरण, इसके स्थापना हुई थी 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। चलते अब अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, किस राज्य ने मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना की शुरुआत की है? तो मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना इसकी शुरुआत की है उत्तराखंड के सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने। उत्तराखंड ने राज्य में वापस लौटकर आने वाले प्रवासियों के लिए यह मुख्यमंत्री स्वराज योजना शुरुआत की है। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन उत्तराखंड। तो ये मैप में जो आपको दिख रहा है रेड कलर का, यही है उत्तराखंड। उत्तराखंड आजकल चर्चा में चल रहा है, न्यूज में लगातार बना हुआ है उत्तराखंड भारत नेपाल सीमा विवाद की वजह से। तो उत्तराखंड इसके सीएम है त्रिवेंद्र सिंह रावत, उत्तराखंड के गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य, उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून और उत्तराखंड के इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क जो हैं वो हैं Gangotri national park, Jim Corbett national park, Rajaji national park, फूलों की घाटी और नंदा देवी नेशनल पार्क। उत्तराखंड के पड़ोसी राज्य हैं उत्तर प्रदेश, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, इसके साथ साथ नेपाल और चाइना के तिब्बत से भी ये अपनी सीमा साझा करता है। चलते अब अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, हाल ही में बेजान दारूवाला का निधन हो गया, ये किस क्षेत्र से संबंधित है? तो बेजान दारूवाला ये नाम से आपको कैसे लग रहे हैं? या तो कवि लग रहे होंगे या शायर लग रहे होंगे, लेकिन ना ही ये कवि हैं, ना ही शायर हैं, ना ही पत्रकार हैं और ना ही संगीत निर्देशक हैं।
बेजान दारूवाला ये हैं ज्योतिषी, ये एक ज्योतिषी थे, प्रसिद्ध ज्योतिषी, और इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। इनकी एक वेबसाइट थी गणेश स्पीक्स। ये गणेश भगवान के बहुत बड़े भक्त माने जाते थे, इनको गणेश भक्त के रूप में निक नेम भी दिया गया था और इनकी वेबसाइट का नाम था गणेश स्पीक्स, जो कि दुनिया की सबसे ज़्यादा फॉलो की जाने वाली वेबसाइट में से एक है, एक थी वो गणेश स्पीक्स। इन्होंने बॉलीवुड से लेकर के बड़े-बड़े विश्व के नेताओं के जीवनी के बारे में भविष्यवाणी की है। अमिताभ बच्चन से लेकर सचिन तेंदुलकर तक, कारगिल युद्ध के बारे में भी इन्होंने भविष्यवाणी की थी। इसके साथ साथ 2004 में सत्ता में आने से पहले मनमोहन सिंह को पीएम बनने की भी इन्होंने ही भविष्यवाणी की थी और 2014 के इलेक्शन में नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनने के लिए भी इन्होंने ही भविष्यवाणी की थी बेजान दारूवाला ने। तो इन्हीं का भी हाल ही में निधन हो गया है। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ये थे ज्योतिषी थी। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने अपने पहले मानव रहित हेलीकॉप्टर का परीक्षण किया है? तो अभी मानव रहित हेलीकॉप्टर का परीक्षण किया है चाइना ने। यह चाइना का पहला ऐसा हेलीकॉप्टर है और इस हेलीकॉप्टर का उसने नाम रखा है A R five zero zero C और इसी हेलीकॉप्टर का ही परीक्षण किया है चाइना ने। इस हेलीकॉप्टर का वह यूज करेगा संचार रिले में तथा फायर स्ट्राइक करने में। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए चाइना। और चाइना अभी मंगल मिशन करने वाला है जिसका उसने नाम रखा है तियानवेन वन। चाइना के मार्स मिशन का नाम है तियानवेन वन, ये भी याद रखिएगा। चाइना की कैपिटल है बीजिंग, चाइना के प्रेसिडेंट हैं शी जिनपिंग और चाइना की मुद्रा है रेनमिनबी। अब कहीं कहीं रेनमिनबी लिखा रहता है और कहीं कहीं युआन, दोनों में अंतर क्या है? रेनमिनबी और युआन में क्या अंतर है सोचिए। रेनमिनबी और युआन दोनों में वही अंतर जो हमारे यहाँ रुपया और पैसा में है। रुपया और पैसा में क्या अंतर है? पैसा रुपया की एक यूनिट है, उसी तरह से युआन ये रेनमिनबी की यूनिट है। अगर एग्जाम में दोनों ऑप्शन में रहे तो आपको रेनमिनबी लगाना होगा और अगर रेनमिनबी ऑप्शन में ना हो तब आपको युआन लगाना होगा। और अगर दोनों ऑप्शन में हो फिर भी आपको रेनमिनबी, अगर नहीं तो ज़्यादातर एग्जाम में रेनमिनबी दे ही दिया रहता है, अगर नहीं दिया हो तो युआन लगा सकते हैं, लेकिन उसकी ऑफिशियल करेंसी जो है चाइना की वो है रेनमिनबी। चलते हैं अब अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, हाल ही में इंडिगो के स्वतंत्र निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी इंडिगो के स्वतंत्र निदेशक बन गए हैं वेंकटरमणि सुमंत्रन, ऑप्शन नंबर वन, ये है वेंकटरमणि सुमंत्रन और यही अब बन गए हैं इंडिगो के स्वतंत्र निदेशक। बाकी के ऑप्शंस में जो हैं जहांगीर वाडिया, ये हैं गो एयर के एमडी, राजीव बंसल, राजीव बंसल है एयर इंडिया के एमडी और सीईओ, और विनय दुबे, विनय दुबे हैं जेट एयरवेज के एमडी। इंडिगो की स्थापना हुई थी 2006 में और इंडिगो का मुख्यालय है गुरुग्राम हरियाणा में। तो ये थी आज के करंट अफेयर के सेशन की लास्ट क्वेश्चन। अब हम चलते हैं क्विज पर। तो प्रीवियस वीडियो में मैंने आपसे पूछा था निम्न में से किसने अपना खुद का ग्रूमिंग और personal care brand Fresh launch किया है? तो अब ये फर्श ब्रांड ये लॉन्च किए हैं सलमान खान ने। इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। और कल के प्रश्न का जिन जिन लोगों ने सही आंसर दिया था उनके नाम है आदित्य कनौजिया, मुकेश डान, रूपेंद्र, अक्षय कुमार, दीपेंद्र सिंह, गगन ठाकुर, मनीष रॉय, पीयूष गुप्ता, शिवम शाह, अरविंद योगी, अभिषेक कुमार, जी सिंह, आलोक तिवारी, आदेश यादव, पवन मेहता, महेश कुमार, पी के, ऋतिक कौशिक, आकाश कुशवाहा, अशांत त्रिपाठी, विकास कुमार, आशीष अजीत, अभिज्ञान तिवारी, विनीत बलियान, रोहित सिंह, दलवीर खतना, राहुल कुमार, निखिल कुमार, युधिष्ठिर पंका, मोहन सिंह और हरमन महलावत। इन सारे लोगों ने कल के प्रश्न का सही आंसर दिया था। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर डे देख लेते हैं। आज के लिए क्वेश्चन नंबर डे है। आज का प्रश्न है, भारतीय भारोत्तोलन महासंघ ने अर्जुन पुरस्कार के लिए किसे नॉमिनेट किया है? इस प्रश्न का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। अगर इस प्रश्न का आप सही जवाब देते हैं तो कल के सेशन के लास्ट में आपका नाम भी अनाउंस किया जाएगा। आपके पास ऑप्शंस हैं अंजुम मौदगिल, मीराबाई चानू, शिवनाथ सरकार और प्रणव वर्धन। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो यहीं पे हम इस वीडियो को एंड करते हैं। अगर अच्छा लगा होगा आज के सेशन तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अब मिलते हैं फिर से कल सिक्स एम लाइव। तब तक के लिए आप घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Welcome back to daily current affairs class on A to Z study. दोस्तों मैं विकास गौरव आज के current affairs सेशन में आपका स्वागत करता हूं।